नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धूरिया। भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों की रफ्तार कम हो रही है, लेकिन कुछ राज्यों में बढ़ते मामले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की चिंता बढ़ा रहे हैं। इस बीच मंगलवार को मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक बीते चौबीस घंटे में देश में चार सौ से ज्यादा लोगों की मौत हुई और पच्चीस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से मंगलवार सुबह जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले चौबीस घंटे में कोरोना वायरस के उनतीस हजार एक सौ तिरसठ नए केस सामने आए हैं। चौदह जुलाई के बाद एक दिन में सबसे कम मामले दर्ज किए गए। चौदह जुलाई को अट्ठाईस हजार चार सौ अट्ठानवे नए मामले दर्ज किए गए थे। देश में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या अठासी लाख चौहत्तर हजार दो सौ नब्बे हो गई है। वहीं बीते चौबीस घंटे में चार सौ उनचास मरीजों की कोरोना से मौत होने से मृतकों का कुल आंकड़ा एक लाख तीस हजार पाँच सौ उन्नीस पर पहुंच गया है। ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक देश में फिलहाल चार लाख तिरपन हजार चार सौ एक एक्टिव केस हैं, जबकि बयासी लाख नब्बे हजार तीन सौ सत्तर मरीज ठीक हो चुके हैं। आई सी एम आर के मुताबिक सोमवार को आठ लाख चौवालीस हजार तीन सौ बयासी लोगों की कोरोना जांच हुई, जिसके साथ ही आई सी एम आर ने यह भी बताया कि सोलह नवंबर तक बारह करोड़ छिहत्तर लाख बयालीस हजार नौ सौ सात लोगों की कोरोना जांच हो चुकी है। दिल्ली में बीते दो दिनों से कोरोना की रफ्तार थोड़ी कम हुई है, लेकिन खतरा अभी भी कम नहीं हुआ है। सोमवार रात जारी हुए आंकड़ों के मुताबिक चौबीस घंटे में राजधानी में तीन हजार सात सौ सतानवे नए केस सामने आए हैं। इतने ही समय में निन्यानवे लोगों की दिल्ली में कोरोना से मौत हो गई। इसके साथ ही कुल संक्रमितों की संख्या चार लाख नवासी हजार के पार पहुंच गई है, जबकि मरने वालों का कुल आंकड़ा सात हजार सात सौ तेरह हो गया है। पश्चिम बंगाल में सोमवार को कोरोना वायरस संक्रमण के तीन हजार बारह नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर चार लाख चौंतीस हजार पाँच सौ तिरसठ हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी बुलेटिन में ये जानकारी दी गई है। कहा गया है कि तिरपन और मरीजों की मौत होने से पश्चिम बंगाल में मरने वालों की संख्या सात हजार सात सौ चौदह हो गई है। वहीं महाराष्ट्र में चौबीस घंटे में दो हजार पाँच सौ पैंतीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके बाद कुल मामले बढ़कर सत्रह लाख उनचास हजार सात सौ सतहत्तर हो गए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने एक बयान में बताया कि राज्य में साठ और संक्रमितों ने दम तोड़ दिया। इसके बाद मृतकों का आंकड़ा बढ़कर छियालीस हजार चौंतीस पर पहुंच गया है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक कुल तीन हजार एक मरीजों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। इसके बाद संक्रमण मुक्त होने वाले मरीजों की संख्या सोलह लाख अट्ठारह हजार तीन सौ अस्सी पर पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक चौरासी हजार तीन सौ छियासी मरीज राज्य में अपना इलाज करा रहे हैं। बात करें कर्नाटक की, तो कर्नाटक में सोमवार को कोरोना वायरस संक्रमण के एक हजार एक सौ सत्तावन नए मामले सामने आए और बारह मरीजों की मौत हो गई। इसके साथ ही राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या आठ लाख बासठ हजार आठ सौ चार तक पहुंच गई है, जबकि कर्नाटक में मृतकों की संख्या ग्यारह हजार पाँच सौ इकतालीस हो गई है।
तमिलनाडु में सोमवार को कोरोना वायरस के एक हजार सात सौ पच्चीस नए मरीजों की पुष्टि हुई, जबकि सत्रह और संक्रमितों की मौत हो गई. स्वास्थ्य विभाग के बुलेटिन के मुताबिक राज्य में संक्रमण के कुल मामले सात लाख उनसठ हजार नौ सौ सोलह पर पहुंच गए हैं, जबकि मृतकों की संख्या ग्यारह हजार चार सौ पचानवे हो गई है. हरियाणा में सोमवार को कोरोना वायरस संक्रमण की दो हजार एक सौ तिरपन नए मामले सामने आए हैं, जिससे राज्य में संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख दो हजार सत्ताईस तक पहुंच गई है. कोरोना से हरियाणा में उन्नीस और लोगों की मौत होने से मृतकों की संख्या बढ़कर दो हजार अड़तीस हो गई है. इस खबर में फिलहाल इतना ही. तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ.